नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं khabar Kisan Ki यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका दोस्त अंकित शर्मा और आज मेरे साथ मौजूद हैं एक खास इंसान। खास इसलिए कि इन्होंने अपनी प्राइवेट नौकरी छोड़कर विदेश में ये थे और उसको छोड़कर ये भारत आए और यहाँ पर आज EdibleRoutes नामक organic farming की जो पूरी एक कंपनी है उसका संचालन कर रहे हैं। तो क्या कुछ पूरी जर्नी रही कपिल जी की, आज जानेंगे कपिल जी से। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
Thank you.
एक जो छोटा सा डिस्क्रिप्शन है या ये कहें कि आपका जो इंट्रो है, परिचय है, वो हमारे किसान भाइयों को बताइए।
जी, मेरा नाम कपिल है और मैंने पढ़ाई जो की थी इंफॉर्मेशन सिस्टम्स फाइनेंस की की थी आज से बहुत साल पहले विदेश में की थी। फिर वहीं पे मैं पढ़ाई करने के बाद मैंने जॉब भी की थी और उसके बाद मैं एक समय बाद मैं अपने जॉब से बड़ा तंग आ गया था और मुझे लगा कि मैं जीवन में ऐसा कुछ नहीं कर रहा हूँ जिससे मुझे संतुष्टि मिले, जिससे मुझे सुख मिले। तो फिर मैंने थोड़ा सा सोचना विचार शुरू किया और मुझे लगा कि खाना और हमारी सेहत ये जुड़े हुए हैं और इन दोनों का जुड़ाव खेती से है, किसानी से, जहाँ से हमारा खाना उगता है। खुशनसीबी से मेरे परिवार की एक ज़मीन थी gujrat में, जहाँ पर मैं जाके शुरुआत कर सका। तो फिर मैं विदेश छोड़ के 2008 में इंडिया लौटा और तब मैंने वहाँ पर फार्मिंग शुरू की उस ज़मीन पे। और पहले तो मुझे कुछ आता नहीं था, तो मैंने पहले तीन चार पाँच साल लगाए सीखने में, आसपास किसानों से घूम फिर के बहुत जगह घुमा भी, इंडिया में अलग अलग किसानों से मिला और इस तरह से मैंने अपनी किसान का जो जो तौर तरीका है वो थोड़ा सा सीखने का आ, कोशिश किया।
अच्छा, एक बात बताइए, जैसे कि आप विदेश में सेटल थे तो बहुत कम ही ऐसे लोग होते हैं जो इतना टफ डिसीज़न ले पाते हैं। जब आपने ये डिसीज़न लिया तो थोड़ा आपको नहीं लगा कि घर वाले परेशान हो जाएंगे या आपके घर वालों ने कुछ आपको क्रिटिसाइज़ वगैरह तो नहीं किया कि क्या कर रहे हो, ये कैसे स्टेप ले रहे हो?
इसमें भी मैं खुशनसीब रहा हूँ। मेरी फैमिली सब सब जो हमारी एक्सटेंडेड फैमिली भी सबने मिल के मुझे ए, मेरे डिसीजन को सपोर्ट ही नहीं किया, मुझे आगे मदद भी की काफ़ी। जो मैंने के, जो मैंने प्रोजेक्ट शुरू किया वापस आके, उसमें उन्होंने मुझे फाइनेंशियल सपोर्ट भी दिया, इन्वेस्टमेंट भी किए, जो उनके कॉन्टैक्ट्स हैं उनसे भी मिलवाए ताकि मैं और आगे बढ़ सकूं। तो मुझे तो लकीली बहुत पूरा सपोर्ट मिला है, लेकिन मैं समझ सकता हूँ कि हर एक को ये नहीं मिलता है, हर एक को मौका नहीं मिलता है अपना पैशन फॉलो करने का, अपने अपना जज्बा फॉलो करने का।
तो ये जो आपकी फर्म है पूरी EdibleRoutes इसका नाम है, ये कैसे काम करती है और अब तक ये इसमें कितने लोग जुड़े हुए हैं, कैसे संचालन कर रहे हैं आप इसका, इसके बारे में बताएं ज़रा।
इसमें अभी हम करीब बीस लोग जुड़े हुए हैं। जो हमारा काम है, हम तीन से चार चीज़ें करते हैं। हमारा मेन जो एम है, जो गोल है, वो ये है कि हम लोगों को अपने खाने के प्रति जागरूक करें और ये करने का तरीका हमारा ये है कि हम उनको सिखाते हैं कि वो अपना खाना कैसे उगाएं। तो ये करने के लिए हम ऑनलाइन कोर्सेज़ भी करते हैं, वेबिनार भी करते हैं और वर्कशॉप्स भी करते हैं जो हमारे फार्म पे आके सीखते हैं।
उसके अलावा हम कंसल्टिंग सर्विस देते हैं जिसमें हम उनकी जगह पे जाते हैं, उनके छत पे, उनके आँगन में, उनके कोई ज़मीन है, कोई छोटी या बड़ी या बालकनी में, जहाँ पर भी जगह हो, जहाँ पर भी धूप आती हो, वहाँ पर जाके उनको हम सेटअप करके देते हैं कि भाई इस तरह से आप अपना गार्डन बना सकते हैं, बना के देते हैं और फिर उनको सिखाते हैं कि आप उनको कैसे चलाएँ, कैसे उगाएँ उसमें अपनी सब्जियाँ। तो ये हमारा दूसरा काम है। तीसरा काम है जो आपको ये बैकग्राउंड में दिख रहा है, जो फार्म है, हम इस तरह की ज़मीनें जो कई ज़मीनें जो खाली पड़ी हैं हमारे शहरों में या शहर के आसपास, उसको हम लीज़ पे लेते हैं और उसमें फिर हम जिसको हम मिनी फार्म कह लें या हम जिसका नाम हमने दिया है farmlets, हम एक तरह के छोटे खेत हैं बड़े खेत के अंदर, जो आम फैमिलीज़ जो होती हैं शहरों में वो एक महीने के किराए पे लेती हैं और उनके लिए हम उसमें सब्जियां उगाते हैं उनके उनके चॉइस के मुताबिक, वो भी आके उसमें इन्वॉल्व होते हैं।
वो भी पूरी ऑर्गेनिक तरीके से।
बिल्कुल, हमारा सारा काम ऑर्गेनिक है, हम कहीं पे भी कोई तरीका का केमिकल यूज़ नहीं करते। तीसरा काम ये है। और चौथा जो है हमारे फार्म्स जो है उनमें से कभी-कभी ज़्यादा उत्पादन निकलता है, सब्जियों का तो होता ही है, लेकिन कोई फल के पेड़ हैं, कोई अनाज है, कोई तेल है, जैसे अभी हमारे एक फार्म है जहाँ पे सरसों निकल रही है, गेहूँ निकल रहा है, तो उसका भी हम वैल्यू एडिशन करते हैं। तो सरसों का तेल बना लेते हैं, आम का बगीचा है तो उसका आम का अचार बनाते हैं, अभी आंवले का हम कैंडी बना रहे हैं, मुरब्बा बना रहे हैं, च्यवनप्राश बनाते हैं। तो इस तरह की जो आइटम्स बना के ये भी हम हमारे एक वेबसाइट है, ई कॉमर्स वेबसाइट है, जिसके माध्यम से हम बेचते हैं।
अगर कोई ऐसी फैमिली है जो शुद्ध खाना चाहती है लेकिन उसके पास ज़मीन नहीं है और वो चाहती है कि आपसे संपर्क करे farmlet की मदद से, तो लगभग कितना वो खर्चा मान के चले सालाना कि उसको इतना खाना पे खर्च करना पड़ेगा?
हमारे तीन चार फार्म है और हर एक लोकेशन का हल्का सा कॉस्ट अलग होता है, जगह के मुताबिक, वहाँ के लेबर कॉस्ट के मुताबिक, बिजली के मुताबिक, लेकिन एवरेज कॉस्ट जो है वो पाँच से छः हज़ार रुपये पर मंथ की आती है, जिसमें
लेकिन आपको शुद्ध खाना मिल रहा है तो ये कॉस्ट मेरे लगता है बहुत कमी है।
बिल्कुल शुद्ध, इससे ज़्यादा शुद्ध मिल ही नहीं सकता, क्योंकि आपने इसको खुद अपने हाथों से उगाया है और आपके सामने जा रहा है जो जा रहा है, देसी खाद वगैरह जो भी जा रही है, कोई केमिकल जा नहीं रहे हैं, तो जो भी उसके अंदर जा रहा है वो बिल्कुल आपके मुताबिक जा रहा है, तो इससे ज़्यादा शुद्ध हो ही नहीं सकता।
हम्म।
और जिसको हम लोग हमारी भाषा में कहते हैं नो योर फूड, आप अपने खाने के बारे में तीन अहम सवालों का जवाब जानते हैं। एक है कि आप कौन उगा रहा है आपका खाना, कहाँ उगा रहा है और कैसे उगा रहा है।
कैसे उगा रहे हैं?
अगर आप अपना जो आज का नॉर्मल डाइट देखेंगे तो आपको एक भी चीज़ शायद ऐसी नहीं होगी जिसके लिए आपको ये तीनों सवाल के जवाब पता हो।
हम्म।
तो जब आप ये शुरू करते हैं उगाना अपना खाना, तो इससे आपको ये तीनों सवाल के जवाब मिलते हैं, जिससे जहर अपने जीवन से अपने आप निकलना शुरू हो जाता है।
और एक आपको लगता है कि आप स्वस्थ खा रहे हैं, आपकी जो लाइफ स्टाइल है बिल्कुल हेल्दी रहती है। अच्छा, एक चीज़ और मैं ये जानना चाहूँगा कि जैसे कि आपने बताया कि पूरा ऑर्गेनिक तरीके से आप लोग कर रहे हैं, लेकिन अक्सर जब हम किसानों से बात करते हैं, किसानों से मिलते हैं, उनको अगर प्रेरित करते हैं कि आप permaculture करिए, Natural Farming करिए, OrganicFarming करिए, तो बोलते हैं कि भाई इसमें तो प्रोडक्शन ही नहीं है, इसमें तो कॉस्ट निकल के नहीं आएगी, आजकल मैन पावर नहीं मिलती, लेबर नहीं मिलती, मशीनरी की भी दिक्कत है।
बिल्कुल।
तो आप उन लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे, आपकी यूएसपी क्या रहती है?
जब हम जब हम सजीव खेती या जैविक खेती की तरफ चलते हैं तो इसमें एक जो अहम चीज़ लानी पड़ती है उगाने के अलावा वो है, ये है कि आपको उसका जो जो मार्केटिंग है, जो बेचना है आपको अपना उत्पादन, उसके लिए आपको अपना कहीं ना कहीं से कोई तरीके से डायरेक्ट नेटवर्क बनाना पड़ता है। अगर आप वही चीज़ मंडी में जाके बेचेंगे तो आपको आपको वही मूल्य मिलेगा जो जो बाकी चीज़ों का आ रहा है, जो केमिकल वाला आ रहा है। तो इसीलिए आपको उसका कभी फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि ये तो ये तो ज़ाहिर है कि जो जो केमिकल्स के बिना हो रहा है उसमें हल्का सा उत्पादन कम होता है। एटलीस्ट पहले दो चार साल तो कम होता है। धीरे धीरे आपकी मिट्टी सुधरती है तो शायद उत्पादन उसी लेवल पे आ जाए, लेकिन एक बार जब आप जब आप ये बदलाव लाएंगे अपने खेत में तो एक बार तो उत्पादन कम होगा। तो अगर आपको अपनी आमदनी उतनी ही रखनी है, उसे बढ़ानी है, तो आपको एक कदम आगे बढ़ना पड़ता है उगाने के आगे कि आप जाके अपना मार्केट बनाएं। आज मैं कई किसानों को जानता हूँ, मैं उनको सिखाता भी हूँ और ख़ुद से भी करते हैं, जो अपना खुद एक कोऑपरेटिव बनाते हैं या खुद से अपना अगर बड़ा फार्म है तो अपना खुद का एक वेबसाइट बनाते हैं, खुद का अपना एक, आजकल सोशल मीडिया इतना आसान हो गया है।
प्रोग्रेसिव फार्मर बनना पड़ेगा। ये नहीं है कि आप जाके सीधे अपना मंडी में अनाज ले जाओ फिर परेशानियों का सामना करो।
बस बिल्कुल बिल्कुल। आप कोई भी कोई भी कमोडिटी ले लें, गाड़ी ले लें, पेन ले लें, कुर्सी ले लें, उसका जो भी बनाता है वो सिर्फ बना के छोड़ नहीं देता है, वो बना के ये भी सोचता है कि मैं कहाँ बेचूंगा, ये क्या क्या मिलेगी।
क्या मार्केटिंग करूँगा, क्या मुझे कॉस्ट मिलेगी,
एक किसान ही है जो उगा के सीधा मंडी में जाके रख देता है और किसी और के ऊपर निर्भर है कि हमको क्या दाम मिलेगा इसका।
क्या दाम मिलेगा?
तो जब तक हम किसान किसान के माध्यम से बोल रहा हूँ कि जब तक हम अपना खुद का कंट्रोल नहीं लाएंगे कि हम इसको कहाँ बेचेंगे, किस दाम पे बेचेंगे, आप उसका दाम कंट्रोल कब बेचेंगे, तो आपको अपना दाम कंट्रोल करना है, खास करके अगर आप जैविक खेती कर रहे हैं तो।
और कब बेचेंगे, हम्म।
तो जब आप ये करने लगेंगे तो इसमें बहुत आमदनी है। कई ऑर्गेनिक किसान हैं जो इस तरह से पैसे कमा रहे हैं अच्छे खासे।
तो आपको क्या लगता है कि अगर जैविक खेती हम लोग करते हैं, organic farming करते हैं, तो ये फ़ायदे का सौदा है या घाटे का सौदा? आप अपने अनुभव से बताइए।
इसमें समय लगता है, लेकिन फिर फ़ायदा ही फ़ायदा है, क्योंकि आपकी खुद की तो सेहत सुधर ही रही है, आपकी आमदनी सुधर रही है, लेकिन मिट्टी भी सुधर रही है।
हम्म।
आपके जो खेत है, आपकी आगे की पीढ़ियाँ हैं, वो आपको धन्यवाद कहेंगी क्योंकि आपने उनको एक खेत अच्छा बना के दिया है। हालांकि ये नहीं कि जिस जो बंजर, हम देख ही रहे हैं आजकल कई कई स्टेट्स में हम सुनते हैं कहानियाँ कि ज़मीनें बंजर हो गई हैं, पानी नहीं बचा है, ये सब जहर का ही कारण है। तो हम हमारा खुद का फ़ायदा तो हो रहा ही है अभी का अभी, पैसे भी अच्छे मिल रहे हैं और हमारी ज़मीन भी आगे की पीढ़ियों के लिए अच्छा हो रही है।
सुधर रही। कोई अच्छा सा एक्सपीरियंस आपके दिमाग में हो कि कोई कस्टमर आपसे टकराया हो जिसने आपको रिवर्ट दिया हो, अप्रिशिएट किया हो कि आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं कपिल, आपकी जो खेतों में सब्जियां उग रही हैं उसको उसका टेस्ट अलग है या हमको फ़ायदा कर रही है, कोई ऐसा एक्सपीरियंस?
मुझे हर रोज़ ऐसी कहानी सुनने मिलती है जो मैंने जो, क्योंकि हम लोगों के घरों में किचन में भी उगाते हैं, छत पे भी उगाते हैं, यहाँ तो उगाते ही हैं। तो जब जब एक बार ये आदमी इसको चख लेता है ना, तो वो फिर बाहर की सब्ज़ी खा नहीं पाता है। तो वो लोग हमको कहते हैं कि आपकी सब्ज़ी बारह महीने आती नहीं, क्योंकि यहाँ तो सिर्फ सीजनल उगता है।
हम्म।
तो वो फिर कहते हैं कि हमको बाहर से ख़रीदना पड़ता है, लेकिन फिर उनको बाहर की सब्ज़ी पसंद नहीं आती। तो ये तो बहुत कॉमन फीडबैक है, क्योंकि आपको एक चीज़ का जो असली स्वाद है वो मिलता है, जो हम खो ही चुके हैं। क्योंकि आजकल जो चीज़ें आ रही है बाज़ार में, फल सब्जियाँ, उनमें वो स्वाद रहा ही नहीं है। तो इसका एक अलग ही, इसका मेन कारण ये है कि ये फ्रेश है, आपकी सब्ज़ी आपके पास उग रही है, वो दो चार दिन ट्रैवल करके केमिकल फ्री है।
वो भी केमिकल फ्री।
तो जब जब सब्ज़ी पड़ी रहती है दो तीन दिन तो उसका सारा जो न्यूट्रिशन सब ख़त्म हो जाता है।
सब खत्म हो जाता है। अच्छा, देश के युवाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे, खासकर जो प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं या जो अपने गाँव से पलायन कर चुके हैं और वो जाते हैं, चाहते हैं कि खेती करें, शुरुआत करें, तो उनको क्या संदेश देना चाहेंगे कि वो कैसे स्टार्ट करें? अगर वो organic farming करें, Natural Farming करें या permaculture करना चाहते हैं, तो क्या एक मोटिवेशनल मैसेज क्या देना चाहेंगे?
सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि जो उनके पिताजी या जो उनके फैमिली किसानी कर रही है उनसे बेसिक फार्मिंग सीख ले, पहले बात तो ये है। जो मैंने जो जो दूसरा कदम उठाना पड़ता है वो है कि आपको जो जहर वाले खर्चे हैं वो ख़त्म करने हैं। उसके अलावा आपका जो मैनुअल कॉस्ट है, लेबर कॉस्ट है, उसको कम करना है, ठीक है। और फिर जो हमारे खेत में ही उग रहा है, हमारी खुद की गाय है या हमारा जो आजकल जैसे जैसे गेहूँ काटते हैं तो उसका जो तूड़ी निकलती है उसको जला देते हैं, या सरसों की तूड़ी को जला देते हैं, तो उससे ज़मीन ही ख़राब नहीं होती। जो आपकी ज़मीन के लिए खाद बन सकता था उसको तो हम जला देते हैं।
हम्म।
तो जो आपके खेत में उत्पादन हो रहा है उसको फिर से अपने खेत में ही डालिए, या तो उसको खाने का खा मल्च के तौर पे खाद बना के गोबर से मिला के खाद बना सकते हैं।
मल्च के तौर पर उसका प्रयोग करिए। हम्म।
तो बहुत तरीके हैं जिससे उसको, तो इससे आपके खर्चे कम हो जाएंगे। आपको किसी बाहर किसी दुकान वाले पे या किसी बीज वाले पे या किसी खाद निर्भर नहीं रहना पड़ेगा।
निर्भर नहीं रहना पड़ेगा।
अगर आप इतना ही कर लेंगे तो आपका खर्चे कम हो जाएंगे, फिर आमदनी मान लो ओवरऑल इनकम रेवेन्यू कम भी हो गया तो भी आपका प्रॉफिट कम नहीं होगा। तो ये तरीका है सबसे पहले अपनाने का। और दूसरा, संगठन बनाइए कि भाई खाली अकेले अकेले मत करिए, क्योंकि जब आप बेचने जाएंगे आप अपना चना अलग बेचेंगे, कोई अपना पड़ोसी अपना चना अलग बेचेगा। आप मिल के जाइए बाज़ार में, अपना एक नेटवर्क बनाइए कस्टमर से जुड़ने के लिए, कोऑपरेटिव बनाइए, तो उससे आपको मार्केटिंग में स्ट्रेंथ मिलेगी।
हम्म।
अकेले अकेले करके आपस में झगड़ के फ़ायदा नहीं है, मिल के करके फ़ायदा है।
तो ये थे कपिल जी, बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई इन्होंने कि कैसे हमारे देश का किसान जागरूक हो सकता है और उन्होंने अपना खुद का अनुभव साझा किया कि कैसे इन्होंने यूएस रिटर्न होके भारत में आके जैविक खेती करी और उनके घर वालों ने इनको सपोर्ट किया। अगर आप भी एडिबल रूट से जुड़ना चाहते हैं या इसके जो उत्पाद हैं वो खरीदना चाहते हैं तो नीचे इस वीडियो के समरी में, डिस्क्रिप्शन में हम आपको पूरी डिटेल दे देंगे। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए khabar Kisan Ki यूट्यूब चैनल। अगर आपने हमारा ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबा दें, जिससे कि इस चैनल की सारी ताज़ा अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद।
हाँ क्या नाम है उसका?
ये जो नहीं पहुंच पाए तो एक संदेश क्या देना चाहेंगे?
अक्षय वट वृक्ष जहाँ पर राम जी ने स्वयं आराम किया था।
बहुत सारी चीज़ें सब्सिडी।
कई सौ वर्ष पुराना वृक्ष है।